हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का COMIC WORLD चैनल पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं तुलसी कॉमिक्स में अंगारा सीरीज़ की अगली कॉमिक्स अंगारा और BALARA KI RAJKUMARI। इसके पहले जितनी भी अंगारा की कॉमिक्स हैं वो सब आपको अंगारा की प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी। अंगारा और BALARA KI RAJKUMARI। अंगारा द्वीप में रात को चारों दिशाओं में गिद्धों का पहरा रहता है। ऐसी ही एक रात। रामायण के जटायु के वंशज हैं हम गिद्ध। हमारी आंखें सुदूर तक देख सकती हैं। नन्ही से नन्ही चीज़ भी हमारी दृष्टि से छिप नहीं सकती। तभी हैं, ये क्या चला आ रहा है समुद्र से, समुद्र में से? जहाज अंगारा द्वीप की तरफ आ रहा है रात के अंधेरे में। किंतु उन्हें शायद मालूम नहीं हमारी आंखें अंधेरे में भी देख सकती हैं। कोई पूर्वी समुद्र के रास्ते आ रहा है। फौरन वह संदेश एक से दूसरे तक पहुंचता हुआ सेनापति सुजुकी तक पहुंचा। कोई पूर्वी समुद्र के रास्ते आ रहा है, समुद्र से कोई आ रहा है, आ रहा है। कौन होगा उस जहाज पर? कप्तान कामरान, हमारा शिप अंगारा द्वीप से कितनी दूरी पर है? केवल दस किलोमीटर दूर है राजकुमारी बलारा। सुबह होते ही हम अंगारा द्वीप पर कदम रखेंगे। जो आज्ञा राजकुमारी। अगले दिन सुबह। सब छिपे रहो, मैं सामने जाता हूँ। अगर कोई गड़बड़ हुई तो तुम सब तुरंत बाहर आ जाना। एक भीम का आदमी तट पर खड़ा है राजकुमारी। राजकुमारी ने भी दूरबीन से देखा। ओह, वह तो सुजुकी है। सुजुकी? वह तो मुझे किसी गोरिल्ले की औलाद लगता है। मैं उसे जानती हूँ, अब फिक्र की कोई बात नहीं, जहाज तट पर ले चलो। इसका मतलब मुझे अंगारा द्वीप के बारे में सही सूचना मिली थी। मुझसे कहा गया था कि सुजुकी वहाँ का सेनापति है, लेकिन सुजुकी की सेना तो मुझे कहीं नज़र नहीं आ रही राजकुमारी। उसकी सेना वन्य प्राणियों की होगी। मैं भी ज़रा दूरबीन से देख लूँ, ये कौन लोग हैं जो बिना किसी पूर्व सूचना के अंगारा के तट की ओर आ रहे हैं। ओह, ये तो बलारा देश की राजकुमारी है, मादाम बलारा। मादाम बलारा यहाँ किस लिए? कहीं इनका शिप रास्ता तो नहीं भटक गया? वे लोग सफ़ेद झंडा हिला रहे हैं। सैनिकों, मेहमान हैं, दोस्त हैं, सफ़ेद झंडा दिखाओ और मोर्चा छोड़ दो। मेहमान दोस्त हैं, कोई खतरा नहीं। नौका उतरते ही मैं सुजुकी के पास जाऊंगी। आप अकेली जाएंगी? हाँ, कोई खतरा नहीं। राजकुमारी बलारा नौका में उतर गई। तुम सब लोग मोर्चा संभाल लो, कोई भी खतरा हो तो देखते ही गोली चला देना। तट पर आइए मदाम अंगारा। अंगारा द्वीप पर आपका स्वागत है। मैं अंगारा द्वीप का सेनापति आपका स्वागत करता हूँ। धन्यवाद। क्या तुम मुझे अंगारा से मिला सकते हो सुजुकी? अवश्य मादाम, आप अंगारा द्वीप की सरकारी अतिथि थी अतिथि हैं। मुझे तो मुझे अंगारा के पास ले चलो।
हैं, राजकुमारी तो उस गोरिल्ले के साथ जा रही हैं, अब क्या करें? चलिए। तभी धाय हैं, आपके शिप से ये फायर क्यों हुआ? उस शिप पर से। ठहरो, हमारे सुरक्षा दस्ते के बिना राजकुमारी आगे नहीं जाएंगी। मैं उससे बात करती हूँ सुजुकी। कामरान, तुम यह क्या कर रहे हो? सुजुकी हमारे राजघराने का वफादार व्यक्ति है, उसके पिता हमारे सेनापति थे। क्या? क्या वह होशांगू का बेटा है? हाँ, होशांगू का बेटा सुजुकी, जो बचपन से ही सर्कस में चला गया था। ठीक है राजकुमारी, अब आप जा सकती हैं। यदि कोई खतरा हो तो रेडियो सेट का बायां बटन दबा दीजिए। आपने अभी क्या कहा? मेरे पिता होशांगू सेनापति थे? क्या वे अब सेनापति नहीं हैं? नहीं सुजुकी, उनकी मृत्यु हो चुकी है। मृत्यु? किंतु हमारे धर्म ओझा को तो कहना था कि मेरे पिता की उम्र 200 साल है, फिर अभी तो उनको 100 बरस भी पूरे नहीं हुए। होशांगू की स्वाभाविक मृत्यु नहीं हुई, होशांगू को मार डाला गया। किसने मारा उन्हें? होशांगू के पुराने मित्र बुलडॉग ने। बुलडॉग? क्या यह वह शख्स तो नहीं जिसका मुंह कुत्ते की शक्ल का था? हाँ, वही बुलडॉग। किंतु बुलडॉग तो बलारा के राज अखाड़े का सबसे ताकतवर पहलवान था और मेरे पिता ही उसे लेकर आए थे। कहीं इत्मीनान से बैठते हैं, फिर मैं तुम्हें सब कुछ विस्तार से बताऊंगी। सुजुकी बलारा को लेकर अंगारा की राजसी गुफा में पहुंचा। हमारे पास ऐसी ही राजसी व्यवस्था है, यहाँ विश्राम करें। थोड़ी ही देर बाद मैं अंगारा देश के प्रधानमंत्री से आपको राज्यसभा में मिलाऊंगा, तो मैं राज्यसभा में ही सारी बातें बताऊंगी। थोड़ी देर बाद। हे राजकुमारी बलारा, आपके बारे में सुजुकी ने हमें बता दिया। मैं अंगारा का प्रधानमंत्री अंगारा आपकी राज्यसभा, हाँ सॉरी, हमारी राज्यसभा में आपका स्वागत करता हूँ। आप विराजमान हो जाइए। मुझे भी आपसे मिलकर बड़ी प्रसन्नता हुई और मैं चाहती हूँ कि आपका स्वागत करने का गौरव हमारी राज्यसभा को भी प्राप्त हो। औपचारिक बातों के बाद राजकुमारी बलारा अंगारा द्वीप पर आने का उद्देश्य कहने लगी। सुजुकी होशांगू की दूसरी पत्नी कीबन मली का पुत्र है, जो जंगल में ही जीवन व्यतीत करती रही। होशांगू की पहली पत्नी का भी एक पुत्र है, लेकिन वह होशांगू की तरह बलवान नहीं निकला। होशांगू ने अपने बेटे की निर्बलता के कारण दूसरी पत्नी के बेटे सजू सुजुकी को अपना उत्तराधिकारी बनाना चाहा। तब सुजुकी को बलारा में बुलाया गया था, किंतु सुजुकी को जानवरों से प्रेम था और वह या तो जंगलों में या फिर सर्कस में रहना चाहता था, इसलिए उत्तराधिकारी न बन सका। यदि सुजुकी उत्तराधिकारी होता तो होशांगू की मौत के बाद वही बलारा का सेनापति होता। होशांगू ने मौत से पहले मुझे बता दिया था कि सुजुकी अंगारा द्वीप का सेनापति है और महान अंगारा की छत्र छाया में है। क्या आप केवल सुजुकी से मिलने आए हैं या आपके आने का कोई उद्देश्य भी है? हे ग्रेट अंगारा, हम आपसे मदद मांगने आए हैं। बुलडॉग शैतान बन गया है और कभी भी बलारा की सत्ता पलट सकता है। आप मुझे पूरी बात बताइए। तो सुनिए, बलारा देश का नियम है कि जो राजकन्या बलारा की राजगद्दी पर बैठे उसका नाम बलारा रख दिया जाए। वहाँ केवल राजकन्या ही शासन करती है। होशांगू बलारा देश का सेनापति था और मैं राजकुमारी। राजकुमारी, मैं सेनापति होशांगू आपके इक्कीसवें जन्मदिन पर उत्सव के आयोजन की अनुमति चाहता हूँ। अनुमति दी जाती है। उत्सव में कलाकारों के अतिरिक्त राजसी अखाड़े में अखाड़े में द्वंद्व युद्ध भी हुआ। हर बार की तरह बुलडॉग ने दूर दराज के बड़े बड़े अधिकारी पहलवानों को पराजित किया।
हे राजकुमारी बलारा, मैं बुलडॉग बलारा का सबसे ताकतवर व्यक्ति हूँ, किंतु सबसे बदसूरत भी हूँ। मेरा मुँह कुत्ते का है, लेकिन हूँ तो इंसान ही। इसी बदसूरती के कारण मेरे साथ हमेशा नाइंसाफ़ी हुई है। कैसी नाइंसाफ़ी? राष्ट्रीय अखाड़े का सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार हमेशा तुम्हें ही मिलता है। सर्वश्रेष्ठ ताकतवर इंसान होने के नाते मुझे इस बार पुरस्कार नहीं चाहिए। फिर क्या मांगते हो? दोनों में से एक चीज़। बलारा देश का नियम है कि देश की राजकुमारी इक्कीस वर्ष पूरा करने के बाद विवाह करेगी और उसका पति बलारा का सबसे ताकतवर व्यक्ति होगा। तुम कहना क्या चाहते हो? या तो आप मुझे अपना पति स्वीकार करें या फिर सेनापति का पद मुझे दें। खामोश कुत्ते, तेरी ये मजाल कि तू राजकुमारी का हाथ मांगने की हिम्मत करे। ऐ घमंडी, अगर तुझे अपनी ताकत पर इतना घमंड है तो चल मुझसे युद्ध कर। सेनापति होशांगू, माना कि तुमने कभी मुझे हराया है, पर अब तुम बुढ़े हो गए हो। होशांगू दो सौ साल तक बुढ़ा नहीं होगा कुत्ते। संभाल शस्त्र। अगर होशांगू ने मुझे हरा दिया तो मुझे हमेशा नीचा देखना पड़ेगा। इसके शस्त्रों की काट अभी मेरे पास नहीं, इसलिए भागना ही बेहतर होगा। भाग गया कायर, दोबारा इधर का रुख ना करना। मैं लौट कर आऊँगा होशांगू, उस वक्त तेरे हर शस्त्र का उत्तर दूँगा। और याद रख, वह दिन तेरा आखिरी दिन होगा। उसके बाद राजकुमारी मेरी होगी और सिंहासन भी मेरा। पकड़ लो उस कुत्ते को। किंतु बुलडॉग जंगल की ओर भाग चुका। किंतु जंगल में जाकर उसने कोई शैतानी ताकत हासिल कर ली और सारे जानवर उसके गुलाम बन गए। उन जानवरों को उसने आदमखोर बना दिया। वे हमारी बस्तियों पर हमला करने और इंसानों को उठाकर ले जाने लगे। बचाओ, धाड़ बचाओ। सेनापति होशांगू, हमारे देश के सभी अच्छा जानवर अचानक आदमखोर कैसे हो गए? इनसे रक्षा करना आपका फ़र्ज़ बनता है। किंतु विडंबना यह है मादाम कि मैं जानवरों पर शस्त्र नहीं उठा सकता, उनका वध नहीं कर सकता, क्योंकि मैंने अपनी पत्नी कीबन मली को वचन दिया था कि मैं किसी जानवर का वध नहीं करूँगा। आपको पता है कि वह जंगल में रहती थी और जानवरों से बहुत प्रेम करती थी। सो तो ठीक है, परंतु आदमखोर जानवर आम जानवरों की श्रेणी में तो नहीं आता। उन्हें जीवित पकड़ा जा सकता है। मैं यह काम करूँगा। मैं जानती हूँ कि तुम शेर चीतों को अपने बल से धराशायी कर देते हो, परंतु ये आदमखोर है। मैं उन्हें भी पकड़ लूँगा। उसके बाद होशांगू उन्हें पकड़ने अपने लश्कर के साथ जंगलों में रवाना हो गया। लेकिन कुछ दिनों बाद मुझे एक बुरी खबर सुनने को मिली। होशांगू का लश्कर खत्म हो गया और चंद सैनिक होशांगू का शव लेकर राज दरबार में पहुँचे। यह सब कैसे हुआ? बुलडॉग ने इन्हें मार डाला। वह आदमखोर सेना उसी की तैयार की हुई है। बुलडॉग ने अपने दरिंदों के साथ हम पर ऐसा हमला किया कि पूरा लश्कर ही साफ हो गया। ओह। राजकीय सम्मान के साथ होशांगू के दाह संस्कार के बाद बलारा में बुलडॉग का आतंक बढ़ता ही चला गया। बहुत से सेनाधिकारी भी उससे मिल गए और अब उसकी नज़र मुझ पर है, मेरे राज्य पर है। वह कभी भी अपने आदमखोर जानवरों की सेना सहित बलारा के राजमहल में घुस सकता है। बस अब आप ही हमें और हमारे देश को इस संकट से मुक्त कर सकते हैं। हम आपकी मदद के लिए तैयार हैं। मैं भी आपके साथ चलूँगा माननीय। मैं तुम्हारे जज्बात समझता हूँ सजुकी। तुम मेरे साथ अवश्य इस युद्ध में भाग लोगे और बुलडॉग से अंतिम युद्ध लड़ने का अवसर तुम्हें ही दिया जाएगा।
मैं अपने पिता की मौत का बदला बुलडॉग से अवश्य लूँगा। सजुकी आपके साथ शिप से जाएगा। मदाम बलारा, मैं जटायु की उड़न गति से आऊँगा। अगले दिन हमसे संपर्क करने के लिए आप ये ट्रांसमीटर अपने पर रख लें, ग्रेट अंगारा। उचित है। ऐसा ही एक ट्रांसमीटर सजुकी को भी दे दें। और राजकुमारी के साथ सजुकी बलारा देश रवाना हो गया। हे मंत्रियों, अब यहाँ कुछ दिन के लिए ना तो सजुकी रहेगा न मैं, इसलिए कुछ आवश्यक निर्देश सुनो। यह एक यंत्र है। महामहिम अंगद कुमार, आपको सारा नियंत्रण करना है, इसे समझ लें। इसके द्वारा आप मुझसे सीधे संपर्क कर सकते हैं। जब तक मेरी या सजुकी की वापसी ना हो, अंगारा की समुद्री सीमा में कोई कदम न रखने पाए। अंगारा द्वीप की रक्षा करना मेरा पहला कर्तव्य है स्वामी। चलो जटायु, अब एक और शैतान से टकराने का वक्त आ गया है। टाटा। स्वामी, आप बार बार शैतानों से टकराने अंगारा द्वीप से कूच कर जाते हैं। आप ऐसा क्यों नहीं करते कि मुझे शैतान का पता ठिकाना बता दें? फिर तुम क्या करोगे? या तो उसे खाकर अपनी भूख शांत कर लूँगा या उठाकर आपके पास ले आया करूँगा। तुम चाहते हो कि मेरे हाथ पैरों को जंग लग जाए? जटायु, बहादुर योद्धाओं को जो आनंद रणभूमि में मिलता है वह और कहीं नहीं मिलता। आगे से मुझे आराम तलब बनाने का सबक मत पढ़ाना। सॉरी ग्रेट अंगारा। वाह, तुम अंग्रेजी भी सीख गए। आपके साथ रहकर कई भाषाएं जान गया हूँ सर। अंगारा बलारा देश पहुँच गया है। वह कैसा पक्षी है? ओह, कितना बड़ा है। आदमखोर पक्षी, उसने एक आदमी को दबोचा हुआ है। बुलडॉग ने पक्षियों को भी आदमखोर बना दिया। शैतान यहीं आ गया, आ गया, इधर ही उतर रहा है, भागो बचाओ। बस इसी बस्ती में उतार दो। अंगारा ज़मीन पर उतरा। है, यह भगदड़ कैसी, सारी बस्ती खाली हो गई। तभी भागो, ठहर बच्चे, बचाओ। अरे चुप, क्यों शोर मचा रहा है? शैतान पक्षी के बेटे मुझे छोड़ दे। क्या सब हमसे डर के भाग गए हैं? भागेंगे नहीं तो शैतान पक्षी खा नहीं जाएगा। बुलडॉग ने पक्षियों को भी आदमखोर बना दिया है। <laughs> मुझे जाने दो। ओ, तो ये बात है, जा भाग जा और बस्ती वालों को बता दे कि वह शैतान पक्षी नहीं, रहम का पक्षी है। उनको कह दे कि आज के बाद कोई जानवर किसी इंसान को भक्षण नहीं करेगा। बलारा में रहम का फरिश्ता आ गया है। वह लड़का वहाँ पहुँचा जहाँ बस्ती वाले छिपे हुए थे। सुनो बस्ती वालों, वह रहम का पक्षी है, रहम का फरिश्ता लेकर आया है। वह कहता है आज के बाद कोई जानवर किसी इंसान का भक्षण नहीं करेगा। देखो उसने मुझे कुछ नहीं किया। टिंकू, अगर तू सच कह रहा है तो हम सब चलते हैं। बस्ती वाले डरते डरते बस्ती में पहुंच गए। आओ आओ, डरने की कोई बात नहीं, मैं रहम का फरिश्ता तुम्हें शैतान से निजात दिलाऊंगा। तभी एक आदमी भागता हुआ बस्ती में आया। कर्मा, बस्ती का आदमखोर दरिंदों ने घेर लिया है, चलो मुझे वहाँ ले चलो। बस्ती वाला अंगारा को लेकर चल तो पड़ा, लेकिन थोड़ी देर बाद, मैं इससे आगे नहीं जाऊंगा। रहम के फरिश्ते, आगे दरिंदों का घेरा है, बस इस पहाड़ी के परली तरफ कर्मा बस्ती है। ठीक है, तुम यहीं मेरा इंतज़ार करो। जैसे ही अंगारा कर्मा बस्ती के पास पहुंचा, वाह, बड़े दिनों के बाद अपनी बिरादरी से दंगल लड़ने का मौका मिला है। हैं, ये तो अपनी बिरादरी के बिरादरी की बवाला आदमी है और हमारी भाषा भी बोलता है। भाग जाओ यहाँ से और आज के बाद किसी इंसान का भक्षण मत करना, ये मेरा हुक्म है कि हम केवल बुलडॉग का हुक्म मानते हैं। ऐ हमारी बिरादरी वाले, हमारे रास्ते से हट जाओ। ओ तो क्या पृथ्वी में ऐसे भी प्राणी हैं जो हमारा हुक्म मानने से इनकार कर सकते हैं? शेर, हाथी, लोमड़ी, गेंडा, गिद्ध और गोरिल्ला, इन सबसे मैं बना हूँ। मैं पृथ्वी का सर्वश्रेष्ठ प्राणी हूँ और तुम्हें मेरा हुक्म मानना चाहिए। हट जाओ, आज हम कर्मा के सब आदमियों का मांस खाएँगे। तो फिर आओ, दो दो हाथ हो जाएँ। देख ली मेरी ताकत, अब भाग जाओ, नहीं तो सबकी खाल उतार दूँगा। ये तो सर्वश्रेष्ठ है, इसके शरीर में दांत भी नहीं घुसते, ताकतवर है। सब जानवर घेरा तोड़ भाग गए। चलो चल कर बुलडॉग को खबर देते हैं कि रहम का फरिश्ता दीवार बनकर खड़ा है। दोबारा किसी बस्ती का रुख किया तो मुझे वहीं खड़ा पाओगे। सब जानवर भाग गए। हुर्रे, रहम का फरिश्ता जिंदाबाद जिंदाबाद, अब कोई डर नहीं, फरिश्ते की जय हो। यह खबर पूरे बलारा देश में राजधानी में भी पहुंच गई। राजकुमारी बलारा जैसी ही राजधानी पहुंची, स्वागत हो राजकुमारी जी, यहाँ आप सबको, यहाँ आप सब सुख चैन से है, कोई वारदात नहीं हो रही। क्या बुलडॉग ने शस्त्र डाल दिया महामंत्री? नहीं, हमारे देश में रहम का फरिश्ता आ गया है। रहम का फरिश्ता? रहम का फरिश्ता हर उस जगह पहुंच जाता है जहां आदमखोर हमला करते हैं और उन्हें खदेड़ देता है, और एक विशाल पक्षी उसका वाहन है। ओह, अब समझी। ग्रेट अंगारा, ग्रेट अंगारा पहले ही पहुंच गए। उधर जंगल में बुलडॉग बौखला उठा। जंगल के शैतानों, मैं कोई बुरी खबर सुनने का आदी नहीं हूँ। बताओ कौन है वह रहम का फरिश्ता? हम नहीं जानते, हम उससे हर जगह युद्ध में हार जाते हैं। जंगल के शैतानों, आज रात मैं तुम्हारे साथ चलूंगा। तुम सब रात के अंधेरे में भी देख सकते हो। किसी भी सोती बस्ती पर हमला बो, हल्ला बोल देना। जटायु, तुम किसी ऊंचे पहाड़ की चोटी पर बैठकर रात दिन चौकसी रखो। कभी भी कहीं भी बुलडॉग की शैतान चौकड़ी का हमला हो, मुझे वहाँ पहुँचा दो। ठीक है सर। जटायु एक ऊंचे पर्वत पर बैठ गया। रात के साथ जटायु की तीक्ष्ण दृष्टि ने जानवरों को देख लिया। रात को हमला करने की योजना मालूम पड़ती है। शायद यही बुलडॉग है। बस उस बस्ती को घेर लो। जटायु तुरंत अंगारा के पास जा पहुंचा। स्वामी तुरंत चलिए, इस बार जानवरों के साथ बुलडॉग भी आया लगता है। आज रात ही इसका किस्सा खत्म कर देता हूँ। चलो मुझे वहाँ ले चलो। जटायु अंगारा को लेकर उस स्थान की ओर उड़ चला जहाँ बुलडॉग अपने आदमखोर दरिंदों के साथ मौजूद था। बुलडॉग से अंगारा का टकराव हुआ तो कैसे, यह आगामी अंक में पड़े। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं अंगारा सीरीज़ की अगली कॉमिक्स अंगारा और बुलडॉग में। तब तक के लिए धन्यवाद।